हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब। आज मैं लेके आया हूं आपके लिए एक अनदर वीडियो। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं कि अगर हम किसी Bank से लोन लेते हैं या किसी NBFC से लोन लेते हैं, मतलब नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी, जैसे कि Home credit हो गया, Bajaj finserv हो गए, और भी काफ़ी सारे लोन के ऐप आते हैं जहां पर आप पर्सनल लोन या किसी भी तरीके का लोन जो है वो अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों जैसा कि हम सभी जानते हैं कि अगर हम कहीं से लोन अप्लाई करते हैं तो सबसे पहले हम लोग क्या चेक करते हैं, रेट ऑफ इंटरेस्ट, और उस रेट ऑफ इंटरेस्ट से जो मंथली ईएमआई निकल के आती है वो हम लोग चेक करते हैं। अब मंथली ईएमआई हम घर बैठे भी चेक कर सकते हैं, जो हमने लोन लिया है plus rate of interest plus tenure को कैलकुलेट करके मंथली ईएमआई निकाल सकते हैं। लेकिन यहाँ पर अगर हम Bank से लोन अप्लाई करते हैं तो आप भी कभी Bank से अप्लाई किया है लोन तो आप अपना घर बैठे एक बार ईएमआई जरूर चेक करना कि जो Bank मेरे को लोन दिया है प्लस जो रेट ऑफ इंटरेस्ट लगा रही है और जो मंथली टेन्योर है उसको कैलकुलेट करके देखना, जो Bank की तरफ से आपको लोन मिलेगा वो एक्यूरेट वही आएगा, कैलकुलेट करके आप देख सकते हैं। लेकिन अगर हम किसी NBFC से जैसे Home credit, Bajaj finserv से लोन लेते हैं, जो ये लोग एक्चुअल जो रेट ऑफ इंटरेस्ट बताते हैं और जो लगता रेट ऑफ इंटरेस्ट है वो अलग है, बताएंगे सोलह परसेंट लगेगा पच्चीस परसेंट। वो मैं आपको अपने फ़ोन पे लाइव लेके चलता हूँ और आपको सही से समझाता हूँ कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है। आप जब भी लोन ले दोस्तों तो एक चीज़ ध्यान दीजिएगा जो मैं आपको बताने वाला हूँ। तो चलिए दोस्तों चलते हैं।
तो दोस्तों जैसा कि आप अपने स्क्रीन पे देख पा रहे हैं, ये मेरा Hdfc का पर्सनल लोन, यहाँ पर सारी डिटेल आपको दिख रही होगी। जो मैंने अमाउंट लिया वो three lakh sixty thousand rupees का लिया है। टेन्योर जो है वो थर्टी सिक्स मंथ का है और उसी के बगल में जो ई एम आई है वो twelve thousand eighty seven rupees की है और रेट ऑफ इंटरेस्ट जो यहाँ पर चार्ज किया जा रहा है वो ट्वेल्व पॉइंट सेवेंटी फाइव। आप टोटल आप इसको देख सकते हैं। फिर इसके बाद मैं इसको ई एम आई कैलकुलेटर पे लेके जाता हूँ और यही डिटेल जो है वो वहाँ पर डाल देता हूँ। तो मेरा जो ई एम आई है वो एग्जैक्ट आ रहा है कि नहीं आ रहा वो मैं चेक कर लेता हूँ। अब यहाँ पर जो है मैंने जो three lakh sixty thousand amount है वो डाल दिया और जो यहाँ पर rate of interest twelve point seventy five वो डाल दिया, प्लस टेन्योर तीन साल का है। तो आप देख सकते हैं कि actual rate of interest Hdfc की तरफ से लगाया जा रहा है वो करेक्ट है, मतलब ट्वेल्व थाउजेंड एटी सेवन वहाँ पर भी था और ट्वेल्व थाउजेंड एटी सेवन यहाँ पर भी है। अब बात कर लेते हैं दोस्तों वो प्राइवेट फाइनेंसर जो NBFC के बारे में जो मैं आपको बता रहा था, नॉन बैंकिंग फाइनेंस कंपनी के बारे में, जिसमें से एक Home credit है। अब मैं Home credit में आपको पहले लॉगिन करके दिखा देता हूँ और क्या मेरा रेट ऑफ इंटरेस्ट है, क्या मेरा जो है मंथली ईएमआई जा रहा है दो लाख रुपए तक के अमाउंट पे, वो पहले मैं आपको यहाँ पर लॉगिन करके दिखा देता हूँ। आप जैसा कि देख पा रहे हैं यहाँ पर दोस्तों कि जो मेरा मंथली ईएमआई जा रहा है वो six thousand nine hundred seventy one और जैसा कि आप दोस्तों यहाँ पर देख पा रहे होंगे सिर्फ ये दो लाख का अमाउंट है और जो टेन्योर है वो फोर्टी एट मंथ्स का है। रेट ऑफ इंटरेस्ट ये लोग यहाँ पर बता रहे हैं sixteen point eighty three percent, जो एक्चुअल नहीं है। अभी मैं आपको फिर से जो है ईएमआई कैलकुलेटर पे लेके चलता हूँ और दिखाता हूँ कि ये जो डिटेल यहाँ पर दी गई है वो सेम मैं वहाँ पर डालता हूँ तो ये थोड़ा अलग आएगा। अब यहाँ पर मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ दो लाख रुपये और यहाँ पर जो नीचे जो है रेट ऑफ इंटरेस्ट मैं सेलेक्ट कर लेता हूँ। रेट ऑफ इंटरेस्ट सेलेक्ट करने के बाद टेन्योर सेलेक्ट कर लेता हूँ। वहाँ पर जो है मेरा Hdfc में तीन साल का था, यहाँ पर जो है वो चार साल का टेन्योर है। तो जैसे मैं टेन्योर सेलेक्ट करूँगा दोस्तों, यहाँ पर मेरा जो एक्चुअल ईएमआई लगना चाहिए था, मतलब मंथली जो ईएमआई लगना चाहिए था।
वो five thousand seven hundred fifty three rupees लगना चाहिए था, लेकिन ये लोग जो चार्ज कर रहे हैं वो चार्ज कर रहे हैं six thousand nine hundred seventy one. तो मैं एक्चुअल में आपको दिखा देता हूँ कि ये लोग क्या रेट ऑफ इंटरेस्ट चार्ज कर रहे हैं। बता तो रहे हैं सोलह परसेंट, तो अभी मैंने इसको कैलकुलेट किया तो आप देख सकते हैं दो लाख रुपए मैंने ऊपर लिख दिया, प्लस रेट ऑफ इंटरेस्ट अट्ठाईस परसेंट और टेन्योर मैंने कर दिया फोर, तो एग्जैक्ट ई एम आई मेरी आ गई six thousand nine hundred seventy rupees जो ये लोग अभी फ़िलहाल के लिए मेरा चार्ज कर रहे हैं। तो दोस्तों ये जो होता है वो Hidden charges होता है। अब आप ये देख लीजिए कि कितना ये लोग एक्स्ट्रा चार्ज कर रहे हैं। एक्चुअल मेरी ई एम आई जा रही है वो सिक्स नाइन सेवन वन और लगनी चाहिए थी फाइव सेवन फाइव थ्री। अब बारह सौ अठारह रुपये मतलब one thousand two hundred eighteen rupees जो है ये लोग का Hidden charges.
जैसा कि आपने देखा दोस्तों कि एक तरफ मैंने Hdfc का ईएमआई कैलकुलेट किया तो वो एक्यूरेट आया, दूसरी तरफ मैंने Home credit का जब ईएमआई कैलकुलेट किया तो वो पंद्रह सोलह सौ रुपये एक्स्ट्रा आया। तो वो पंद्रह सोलह सौ रुपये एक्स्ट्रा क्या है दोस्तों, उसी को कहते हैं Hidden charges. तो दोस्तों इस वीडियो को मैं इसलिए बना रहा हूं कि ताकि अगर कभी भी आप प्राइवेट फाइनेंस से अगर लोन लेते हैं तो इस बात का जरूर ध्यान रखें। और Bank से 99% चांसेस है कि जो लोन वो लोग देते हैं वो एक्यूरेट देते हैं और वही ईएमआई कैलकुलेट होके आती है जो हम चेक करते हैं। लेकिन जो ये प्राइवेट फाइनेंसर है ये लोग Hidden charges लगाते हैं, ये हमको पता नहीं चलता है। तो दोस्तों इस वीडियो को मैं इसलिए बना रहा हूँ ताकि अगर कभी फ्यूचर में अगर आप लोन ले तो ये चीज़ आपको पता होनी चाहिए। ठीक है दोस्तों, अगर मेरा वीडियो आपको अच्छा लगता है तो प्लीज़ इसे Like और SUBSCRIBE ज़रूर कर दें। Thank you.